हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हाजिर हूँ मैं फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल daily recipes में। आज daily recipes में बनने वाला है एक ही तरीके से, लेकिन दो तरह के नाश्ते। फटाफट शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। एक पैन लिया है, उसमें डालना है एक चम्मच तेल। अब इस तेल में डालेंगे हम आधा चम्मच Jeera, और Jeera जैसे ही हल्का चटकने लग जाए उसी के साथ अब हमने डाल देना है इसमें Rai. अगर आपके पास Rai नहीं हो तो आप जो सरसों के दाने होते हैं वो भी डाल सकते हैं। दोनों को अच्छे से चटकने देंगे। इसके बाद अब हमने डालना है कटा हुआ प्याज। अब प्याज, Jeera और Rai, इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से भूनना है। याद रखिए, हल्का गुलाबी नहीं करना, अच्छे से हमने इनका पानी सुखा लेना है। जब हल्का सा पानी सूखने लग जाए तब इसमें डालिए बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा कड़ी पत्ता। अब फिर से इनको दो से तीन मिनट हम मीडियम आंच पर ही अच्छे से भूनेंगे। भूनने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है आपने। अब जब ये अच्छे से भुन जाए, अब देखिए कितना बढ़िया से इसमें कलर आ गया है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, और नमक के साथ ही अब हमने डालना है इसमें Chilli flacks. अगर आप तीखा कम खाते हैं, मिर्ची कम खाते हैं तो इसमें मिर्ची कम रखिए। अब इन सारी चीज़ों को फिर से हमने एक से दो मिनट मीडियम आंच पर ही भून लेना है। भूनने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी। तो सारे प्याज, हरी मिर्च और सूखे मसाले हमारे बहुत अच्छे से बढ़िया से भुन गए हैं। देखिए कितना अच्छा एक कलर आ गया है इसमें। अब इसमें मैं डालने वाली हूँ डेढ़ ग्लास पानी। यहाँ पर मैंने पानी डेढ़ ग्लास लिया है और ये ग्लास नॉर्मल ग्लास है जिसमें हम पानी पीते हैं। तो जो भी मैं अब बनाने वाली हूँ ये इतना सिंपल और इतना आसान है ना कि इसको कोई भी बना लेगा। पानी उबल गया है हमारा। अब जैसे ही इसमें उबाल आने लग जाए, एक बार चम्मच से सारे मसाले मिक्स कर दीजिए। और अब एक कटोरी लेनी है हमने सूजी। ये बारीक वाली सूजी है और इस सूजी को हमने इसमें हिलाते हुए लगातार मिला देना है इस पानी में। पानी का अगर कम भी पड़ जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा अगर रह जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं। अगर पानी कम पड़ जाता है तो हम बाद में हल्का पानी गर्म करके इसमें डाल सकते हैं, और अगर ज़्यादा रह जाता है तो इसमें थोड़ी सी सूजी और मिला लीजिए। सूजी हमने कच्ची ही ली है, हमने इसको भूना नहीं था। तो अब ये सूजी और जो मिक्सचर था पानी का, इसमें अच्छे से इसको सेट कर लेना है। कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। और इसमें अच्छे से इसको हम इस तरीके से मिक्स करते हुए ये सूजी को अच्छे से मिला लेंगे। याद रखिए, आंच को बिल्कुल धीमा रख दिया है मैंने अब।
अब इस तरीके से जब ये सारे इसमें मसाले सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, सारे लम्स ख़त्म हो जाएंगे, तब हमने आंच को कर देना है बंद। ये देखिए कितना बढ़िया सा एक डो फॉर्म में तैयार हो गया है। आज जो रेसिपी बनने वाली है आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही सिंपल है और बहुत ही आसान है। अब ये बैटर हम इसको निकाल देते हैं एक अलग बर्तन में और इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे। ज़्यादा ठंडा नहीं करना, बस इतना ठंडा कि आप इसको हाथों से छू पाएँ। ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। दो से तीन मिनट बस इसकी एक जो तेज़ भाप है वो निकल जाए। अब हम इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू। आलू को हमने कद्दूकस करके डालना है, वो इसलिए क्योंकि अगर हम हाथों से इसको अच्छे से क्रश करने की कोशिश करेंगे तो कोई ना कोई इसका लम रह जाएगा। और इस जो हमने डो तैयार किया है सूजी का और आलू का, इसमें कोई भी लम नहीं रहना चाहिए। इस तरीके से अभी आपको लग रहा होगा ये चिपचिपा है, लेकिन ये चिपचिपा नहीं है क्योंकि अभी गर्म है तो इसलिए हमें थोड़ा सा चिपचिपा लग रहा है। बस इसको ज़्यादा नहीं गूंदना हमने, हल्का सा बस मिक्स करके सारे मसाले और आलू को। अब हाथों पे लगाएंगे तेल और एक छोटा सा बॉल साइज़ का हम इसमें से पेड़ा निकाल लेंगे। अब देखिए इसको इस तरीके से लोई बनाएंगे और उंगली की सहायता से बीच में इसमें छेद कर देना है दोनों तरफ से। आर पार हमने उंगली निकाल देनी है और एक मेंदू वड़े जैसा इसका डिज़ाइन बन जाएगा। बहुत ही सिंपल है और बनाने में तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। बस इस तरीके से एक और बना के दिखाती हूँ मैं। हाथों पे लगाए थोड़ा सा तेल, हर बार तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस शुरुआत में दो से तीन जब आप वड़े बनाएंगे इसमें ज़रूरत पड़ेगी तेल लगाने की। उसके बाद धीरे धीरे आपके हाथ और ये जो डो हमने तैयार किया है ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। अभी ये गर्म है इसलिए हमें थोड़ा सा चिपचिपा लग रहा है और गरम-गरम में ही इसको बना दीजिए। ठंडा होने के लिए ज़्यादा वेट मत कीजिए, ठंडा हो जाएगा तो फिर इसमें क्रैक्स आने के चांसेस हो जाएंगे। इस तरीके से हमने ये सारे वड़े बना देने हैं। अब बाकी वड़े भी मैं इसी तरीके से बना लूँगी। ये देखिए ये सारे मैंने बनाकर अब तैयार कर लिए हैं। किसी में कोई क्रैक्स नहीं है और हल्का फुल्का क्रैक्स हो भी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस डो को ठंडा नहीं करना है। जब भी आप वड़े बनाएं ये वाले तो इसको ठंडा नहीं करना है। बस इस तरीके से हमने इसको बनाकर तैयार कर लेना है। अब चलते हैं फिर से गैस की तरफ। तेल मैंने पहले ही गर्म करने के लिए चढ़ा दिया था। यहाँ पर तेल हमने तेज़ आंच पर गर्म करना है। एक बार आंच को तेज़ रखिए और हमने जब ये डालने हैं तेल में तो आंच को बिल्कुल हाई ही रखना है। तेज़ आंच पर हमने शुरू में ये डालने हैं और जब एक इनके ऊपर कलर सेट हो जाए, एक हल्की सी गोल्डन सी लेयर आ जाए, तब हमने आंच को मीडियम टू हाई पर कर देना है। धीमी आंच पर इनको नहीं तलना है। धीमी आंच पर तलेंगे तो ये सारा तेल सोख लेंगे। अब इस तरीके से इनको हमने सेक लेना है। थोड़ा-थोड़ा गैप बनाकर रखिए, आपस में बिल्कुल सटाकर नहीं रखना है इनको।
अब देखिए कितना बढ़िया ये नाश्ता बनकर तैयार होने वाला है। बस एक बार ही नीचे से सेट हो जाए तब हम इनको पलट देंगे। हल्का हल्का सा ऊपर से तेल ज़रूर डाल दीजिएगा जब ये थोड़े से सिकने शुरू हो जाएं। इससे क्या होगा कि ऊपर की लेयर भी एक जल्दी से तैयार हो जाएगी। हल्का गैप ज़रूर रखना है बनाकर। और अब देखिए जब ये नीचे से एक बार गोल्डन ब्राउन होने लग जाए, आपको दिखाई देने लग जाएंगे साइड से, तब आप इनको पलट दीजिए। अभी आपको लग रहा होगा ये soft है, लेकिन ये बिल्कुल भी soft नहीं है, बहुत ही क्रिस्पी हैं। अंदर से बहुत ही मुलायम और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही खस्ता है। और इस नाश्ते को आप दो तरीके से सर्व कर सकते हैं। आप देखते जाइए बस कमाल इस recipe का। बहुत ही कमाल की recipe है ये। आप मेहमानों के सामने इसको बनाइए, मेहमान तो आपके तारीफ़ करते बिल्कुल नहीं थकेंगे। और इनको हम dahi vade की तरह भी सर्व करेंगे। dahi vade जो हम दाल के बनाते हैं और ये जो आज सूजी के वड़े बना रहे हैं, आप दोनों को टेस्ट करके देखिए, ये suji vada आपको ज़्यादा tasty लगेगा। और आसान तो इतना है कि आप इसको रोज़ बनाकर भी खा सकते हैं। यकीन मानिए बहुत आसान recipe है। दाल का जो झंझट है भिगोने का, पीसने का और फिर फेंटने का, सब ख़त्म हो जाएगा। अगर आपने किसी को ये वड़े बनाकर खिला दिए ना, तो वो तो आपके गुण गाते थकेगा ही नहीं बिल्कुल भी। तो इसी तरीके से बाकी बैच भी मैंने फ्राई कर लेना है और इनको कुरकुरा होने तक, क्रिस्पी होने तक हमने इसको फ्राई कर लेना है। इनकी जो सिकाई है वो हमने थोड़ी ज़्यादा देर तक करनी है, यानी कि एक बैच कम से कम छः से सात मिनट अच्छे से फ्राई करना है। लीजिए तैयार हैं आज के ये मेरे। अब मैं दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी हैं ये। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ज़्यादा। ये देखिए है ना कितने खस्ता, कितने क्रिस्पी। तोड़कर दिखाती हूँ अंदर से, देखिए अंदर तक बिल्कुल बहुत अच्छे से जाली बनी हुई है, जिसमें हमने कोई सोडा नहीं डाला, कोई बेकिंग पाउडर नहीं डाला और ना इसको फेंटा है। बहुत ही tasty है, बहुत मज़ेदार, बहुत यम्मी, इतने tasty कि मेहमान तो फ़ैन हो जाएंगे बिल्कुल। दूसरा तरीका बताती हूँ जिससे आपने इसको सर्व करना है। एक और लीजिए कोई प्लेट, अब इसमें हमने ये सारे वड़े लगा देने हैं जितने आप एक प्लेट में लगाना चाहते हैं। ये देखिए अब इसके ऊपर हमने लगा देनी है अपनी फेंटी हुई दही, और फेंटी हुई दही के साथ अब हम इसमें डालेंगे अपनी धनिया पुदीने की हरे वाली चटनी और उसी के साथ इमली की खट्टी मीठी चटनी। अब डालेंगे Chat masala, लाल मिर्च पाउडर, भुना जीरे का पाउडर और ये लीजिए हमारे dahi vade की इंस्टेंट दही वड़े की प्लेट तैयार है। और स्वाद अगर आप किसी को नहीं बताएंगे ना ये सूजी के हैं तो कोई यकीन नहीं करेगा ये सूजी के हैं। यकीन मानिए, आप इसको बना कर देखिए। और सॉफ्ट इतने हैं, जैसे ही आप इन पर दही डालेंगे ये इतने सॉफ्ट हो जाएंगे कि मुंह में जाते ही घुल जाने वाले हैं। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल पर जुड़े रहिए। आज के लिए इतना ही। देखने के लिए थैंक यू।